तो गाइज आज की smackdown के अंदर सबसे बड़ा सवाल यही था कि Roman Reigns का अगला अपोनेंट कौन होने वाला है, लेकिन आज की smackdown के अंदर Roman Reigns ने कुछ अलग ही खेल खेल दिया। तो आज रसलमेनिया के बाद ये पहली smackdown थी जिसके अंदर Roman Reigns पूरी ब्लड लाइन के साथ में आते हैं। तो यहाँ पे Roman Reigns बोलते हैं कि मेरे पास यूनिवर्सल चैंपियनशिप थी, इसके बाद मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप ले ली, मतलब smackdown मेरे पास पहले से था और अब मैंने रॉ भी ले ली है। तो देखा जाए तो मेरे पास अब कुछ भी अचीव करने के लिए नहीं है, लेकिन अभी मुझे ब्लड लाइन के लिए बहुत कुछ करना है। जब मैं अपनी फोटोज़ के अंदर देखता हूं कि मैं एक बंदा हूं और मेरे पास दो बेल्ट मौजूद हैं, बट जब मैं जिमी और जे ऊसो को देखता हूं तो वो दो बंदे हैं बट उनके पास दो बेल्ट हैं, तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और इसके बाद वो टाइटल unification की बात करते हैं tag team championship की। तो गाइज हमें रॉ के अंदर जिमी और जे ऊसो वर्सेस are के ब्रोस की स्टोरी लाइन देखने को मिलने वाली है। इसके बाद गाइज शिंस्के नाकामुरा का थीम सॉन्ग प्ले होता है और वो रिंग के अंदर आते हैं और रिंग के अंदर आने के बाद वो कुछ बोल पाते हैं उससे पहले ही Roman Reigns उनको गले लगा लेते हैं और दिलासा देने लगते हैं, मतलब रसलमेनिया के अंदर जो उनके tag team partner Rick Boogs के साथ जो हुआ। इसके बाद भाई साहब Roman Reigns थोड़ा पीछे हटते हैं और उनके पीछे हटते ही जिमी और जे ऊसो की एक सुपर किक आती है शिंस्के नाकामुरा के ऊपर और बस मेन इवेंट खत्म। इसके बाद हमारी वीडियो भी खत्म। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।